नमस्कार साथियों, तो चलिए हम लोग जो है वन एवं वन्यजीव संपदा के ऊपर में जो है पंद्रह क्वेश्चंस को देखते हैं और आप लोग भी कोशिश करिएगा इसको बनाने का। तो चलिए पहले सुमेलित कीजिए, सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। अगर आपको खुद जवाब देना है तो जहां मन करे वहां पर आप वीडियो को पॉज कर लीजिए। तो देखते हैं पहला, बिहार पृथ्वी दिवस, ठीक ठीक है, बिहार पृथ्वी दिवस जो है वो कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है आठ अगस्त को। बिहार पृथ्वी दिवस जो है वो मनाया जाता है आठ अगस्त को। फिर देखते हैं वृक्ष सुरक्षा दिवस, जो वृक्ष सुरक्षा दिवस है वो कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है इक्कीस अगस्त को। विश्व सुरक्षा, विश्व वृक्ष सुरक्षा दिवस कब मनाया गया? तो वो मनाया गया इक्कीस अगस्त को। फिर देखेंगे बिहार प्रवासी पक्षी दिवस, तो ये मनाया जाता है नवंबर का दूसरा सप्ताह। बिहार प्रवासी पक्षी दिवस तो ये होता है नवंबर का दूसरा सप्ताह। और डॉल्फिन दिवस को हम लोग देखें कि डॉल्फिन दिवस जो है कब मनाया जाता है, तो वो मनाया जाता है पाँच अक्टूबर को। इस हिसाब से देखें तो हमारा उत्तर जो है वो बी इसका सही उत्तर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है, बिहार में वन क्षेत्र है, तो बिहार में वन क्षेत्र कितना है? तो देखिए छः हज़ार आठ सौ पैंतालीस वर्ग किलोमीटर है। कुछ अगर घटा बढ़ा है तो मैं ऊपर आई बटन में आप वीडियो का इंतज़ार करिएगा, अगर कुछ भी बदलाव आता है ना तो आई बटन में आपको दिख जाएगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर में हम लोग चलते हैं, है ना। पड़ोसी के बच्चे बहुत हल्ला करते हैं, ठीक है ना, तो हल्ला के ऊपर ध्यान ही देना है। कई बार आस पास खिड़कियाँ जुड़ी हुई है तो इस तरह का शोर आपको सुनने को मिल सकता है। चलिए आगे देखते हैं, बिहार में कुल भूभाग के कितने प्रतिशत प्रतिशत में वन क्षेत्र है? तो ये सेवन पॉइंट टू परसेंट में जो है वन क्षेत्र है। बिहार में कौन राष्ट्रीय उद्यान बाघ परियोजना के अंतर्गत आता है? तो देखिए वाल्मीकि नगर जो है ना, ये बाघ परियोजना के अंतर्गत आता है, वाल्मीकि नगर उद्यान। पांचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, गंगा नदी में पाए जाने वाली स्तनी वर्ग के प्राणी का नाम है, तो यह है डॉल्फिन। ठीक है, गंगा नदी में डॉल्फिन पाया जाता है, काफ़ी मशहूर है। अभी अभी हमने देखा है कि डॉल्फिन दिवस पाँच अक्टूबर को मनाया जाता है। घोट लीजिए, ठीक है ना, क्योंकि डॉल्फिन जो है ना वो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। बिहार में किस भाग को डॉल्फिन अभ्यारण्य घोषित किया गया है? तो भागलपुर और कहलगांव के बीच की गंगा नदी की धारा को जो है डॉल्फिन अभ्यारण्य घोषित किया गया है।
चलिए अब इसको भी सुमेलित करते हैं, ठीक है ना। अब देखते हैं कि कांवड़ झील, कांवड़ झील तो बेगूसराय में है भाई, है ना, सीधा है। कांवड़ झील कहाँ है? तो ये बेगूसराय में है। अब बात करते हैं कुशेश्वर झील, कुशेश्वर झील कहाँ पर है? ये दरभंगा में है। फिर बात करते हैं गोगाबिल, गोगाबिल कहाँ पर है? यह है कटिहार में। और नागी नकटी दोनों जो क्षेत्र है ना वो जमुई में पड़ता है। अभी कलरव का आयोजन भी उधर ही होगा, तो ये काफ़ी चर्चाओं में रहने वाला है। अगर आपको स्टैटिक जीके भी बिहार का पता है तो वहाँ से भी आप करंट का लगभग लगभग अनुमान कर सकते हैं। वैसे तो करंट का अनुमान करना काफ़ी कठिन होता है। चलिए आठवें नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। भीमबांध अभ्यारण्य स्थित है, तो ये स्थित है मुंगेर जिला में। बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं आर्द्र पतझड़ वन और शुष्क पतझड़ वन, तो ये उपयुक्त दोनों इसका उत्तर हो जाएगा। चलिए हो गया ना, कितना नौ क्वेश्चन को देखें, छः क्वेश्चन को और देखते हैं। इन छः क्वेश्चंस में आपको ना बहुत सारे क्वेश्चंस लगभग लगभग मिल जाएंगे। चलिए आगे देखेंगे। चलिए सुमेलित वाला क्वेश्चन से एक क्वेश्चन से कई सारे क्वेश्चंस तैयार हो जाते हैं, तो चलिए इनका सुमेलन करते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले देखते हैं संजय गांधी जैविक उद्यान, कई लोगों ने घूमा होगा इसको, ये कहाँ पर है? ये पटना में है। फिर देखते हैं वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य, वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये चंपारण में है, चंपारण में है। वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य जो है वो कहाँ पर है? तो ये चंपारण में है, ठीक है। इसको क्या किस तरह मिटाना है, रुकिए एक मिनट है ना, मैं देखता हूँ इसको। देखिए संजय गांधी जैविक उद्यान जो है ना वो कहाँ पर है? तो ये है पटना में। संजय गांधी जैविक उद्यान कहाँ पर है? तो ये है पटना में, ठीक है। अब अब बात करते हैं इसकी वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य की। तो वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये चंपारण में है। वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य जो है वो चंपारण में है। अब हम फिर बात करते हैं गौतम बुद्ध अभ्यारण्य की, कैमूर अभ्यारण्य की। तो कैमूर अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये हमारा रोहतास में पड़ जाएगा। कैमूर अभ्यारण्य कहाँ पे पड़ जाएगा? तो रोहतास में पड़ जाएगा ये। और फिर आगे हम बात करते हैं गौतम बुद्ध अभ्यारण्य की। तो गौतम बुद्ध अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो बोध गया में है ये, ठीक है। और अब हम आखिरी में देखते हैं राजगीर अभ्यारण्य। तो राजगीर अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये नालंदा में है, ठीक है। तो यहाँ से आपको लगभग लगभग सबका पता चल गया। तो यहाँ देखिए कि सही उत्तर कौन सा होगा इसका, सही उत्तर हमारा ए हो जाएगा, ठीक है ना। ए हमारा जो होगा वो सही उत्तर होगा। चलिए आगे देखते हैं।
ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन, भीमबांध अभ्यारण्य जो मुंगेर में है किस तरह का वन क्षेत्र है? तो यहाँ पर है सुस्त पतझड़ वन है ये, ठीक है ना। एक मिनट, मैंने गलत जगह टिक लगा दिया कि भीमबांध अभ्यारण्य जो मुंगेर में है किस तरह का वन है, तो यह शुष्क पतझड़ वन। बारहवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, बिहार में किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? तो बिहार में जो है ना आर्द्र पतझड़ वन भी हैं और शुष्क पतझड़ वन भी हैं, तो दोनों तरह के पतझड़ वन पाए जाते हैं। तो इसका उत्तर हो जाएगा सी, उपयुक्त दोनों। बिहार में आर्द्र पतझड़ वन और शुष्क पतझड़ वन दोनों ही वन पाए जाते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि बिहार के जिलों में घटते क्रम में वनों का विस्तार का सही क्रम है। तो देखिए कैमूर में सबसे ज़्यादा है, फिर पश्चिमी चंपारण में, फिर पश्चिमी चंपारण में, फिर गया में, फिर नवादा में। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी, कैमूर में सबसे ज़्यादा वन है, फिर है पश्चिमी चंपारण में, फिर है गया में, फिर है नवादा में। चलिए चौदह नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। बिहार में पर्णपाती वनों को वर्गीकृत वर्गीकृत किया जा सकता है। तो देखिए अर्ध पर अर्ध पर्णपाती वन भी हैं और शुष्क पर्णपाती वन भी हैं, तो दो ही हो गया, तो उपरोक्त दोनों में इनको वर्गीकृत किया वर्गीकृत किया जाएगा। पंद्रहवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं, बिहार का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है, तो यह है रोहतास। ठीक है, एकदम सिंपल है। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद। बाहर के किसी साउंड पे ध्यान नहीं दीजिएगा, क्योंकि खिड़कियां लगी हुई है तो आसपास से कई सारे साउंड आ जाते हैं कई बार। धन्यवाद।